दोस्तों, क्या हुआ जब एक भक्त यानी एक शिकारी ने शिवलिंग पर चढ़ाया मांस? जब शिवलिंग पर मांस चढ़ाया, उसके बाद जो हुआ जानकर आप भी भौचक्के रह जाएँगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बार सच्ची श्रद्धा से हर हर महादेव जरूर लिखें, ताकि महादेव की कृपा आपके परिवार और आप पर रहे। दोस्तों, शिव पुराण की कथा के अनुसार एक शिकारी था भील। एक दिन शिकार के लिए जब वह जंगल गया तो जंगल की जिस जगह पर वह शिकार करने पहुँचा, वहाँ पर एक शिवलिंग स्थापित था। शिवलिंग पर फूल, बेलपत्र का श्रृंगार किया गया था। इससे भील यह तो समझ गया कि कोई न कोई यहाँ रहता है, परंतु उसे लगा कि इस शिवलिंग का जो पहरेदार होगा वो शायद किसी काम से इसे छोड़ बाहर गया होगा। दोस्तों, शिकारी भील को पूजा पाठ के संबंध में कुछ भी ज्ञान नहीं था। वो इन सभी बातों से अनजान था, परंतु वह उस शिवलिंग की पहरेदारी करने के लिए थोड़ी देर वहाँ ठहर गया। रात हो गई, लेकिन मंदिर का कोई पहरेदार आया ही नहीं। भील को शिवलिंग की अब सुरक्षा की चिंता सताने लगी। उसे लगा कि सुनसान जंगल में यदि शिवजी को रात को अकेला छोड़ दिया जाए तो कहीं जंगली जानवर इन पर हमला ना बोल दें। उसने धनुष पर बाण चढ़ाया और प्रभु की पहरेदारी पर जम गया। सुबह हुई तो भील ने सोचा कि जैसे उसे भूख लगी है वैसे ही भगवान को भी भूख लगी होगी। उसने एक पक्षी मारा, उसका मांस भूनकर शिवजी को खाने के लिए रख दिया और फिर शिकार के लिए चल दिया। शाम को वह उधर से लौटने लगा तो देखा कि अभी भी शिवजी अकेले ही हैं, आज भी कोई पहरेदार नहीं है। उसने फिर रात भर पहरेदारी करी, सुबह प्रभु के लिए भुना मांस खाने को रखकर चला गया। दोस्तों, ऐसा उसने तीसरे दिन भी किया। मंदिर में पूजा अर्चना करने के लिए पास के ही गांव से एक ब्राह्मण आते थे। रोज मांस देखकर वो दुखी हो गए। उन्होंने सोचा उस दुष्ट का पता लगाया जाए जो रोज मंदिर को अपवित्र कर रहा है। अगले दिन सुबह होने से पहले पंडित जी उस शिवलिंग के पास पहुंच गए। देखा कि एक शिकारी धनुष पर तीर चढ़ाए सुरक्षा में तैनात है। पंडित जी भयभीत होकर पास में पेड़ों की ओट में जाकर छुप गए। थोड़ी देर बाद वह भील मांस लेकर आया और शिवलिंग के पास रख कर जाने लगा। ब्राह्मण के क्रोध की अब सीमा न रही। उन्होंने भील को रोका और कहा, अरे मूर्ख, महादेव को अपवित्र क्यों करते हो? भील ने भोलेपन के साथ सारी बात कह सुनाई। ब्राह्मण छाती पीटते उसे कोसने लगे। भील ने ब्राह्मण को धमकाया कि तुम मुझे कोस रहे हो, सारी रात मैं इस शिवलिंग की पहरेदारी करता हूँ, तुम तो पता नहीं कहाँ चले जाते हो। इनके रात की रक्षा की जिम्मेदारी तुम्हारी है, परंतु मैं तुम्हारी जगह कर रहा हूँ। इस तरह वह पंडित से लड़ाई करने लगा।
ब्राह्मण ने कहा, मूर्ख जो संसार की रक्षा करते हैं उन्हें मेरे और तेरे जैसा मानव क्या सुरक्षा देगा। लेकिन शिकारी भील की मोटी बुद्धि में यह बात कहाँ आती। वह सुनने को राजी न था और ब्राह्मण को शिवजी की सेवा से जी चुराने का दोष लगाने लगा और यहाँ तक कि दंडित करने के लिए भी तैयार हो गया। वहीं हमारे कट करना है। वहीं महादेव शिव इस चर्चा का पूरा रस ले रहे थे, परंतु जब महादेव ने स्थिति बिगड़ते देखी तो तत्काल प्रकट हो गए। महादेव ने भील को प्रेम से हृदय से लगाकर आदेश दिया कि तुम ब्राह्मण को छोड़ दो, मैं अपनी सुरक्षा का दूसरा प्रबंध कर लूँगा। ब्राह्मण ने शिवजी की वंदना की। महादेव से अनुमति लेकर उसने अपनी शिकायत शुरू कर दी। प्रभु, मैं सालों से आपकी सेवा कर रहा हूँ। इस जंगल में प्राण संकट में डालकर पूजा अर्चना करने आता हूँ, उत्तम फल फूलों से भोग लगाता हूँ, किंतु आपने कभी मुझे दर्शन नहीं दिए। परंतु आज इस भील ने मांस चढ़ाकर तीन दिन तक आपको अपवित्र किया। इस पर प्रसन्न होकर आज आप दर्शन दे रहे हैं। भोलेनाथ, यह क्या माया है? शिवजी ने समझाया, तुम मेरी पूजा के बाद फल की अपेक्षा भी रखते हो, लेकिन इस भील ने निस्वार्थ तीन दिन तक मेरी सेवा की। इसने मेरी पहदा कट करना है। इसने मेरी पहरेदारी करी, मुझे अपवित्र नहीं किया। इसे अपने प्रियजन की सेवा का यही तरीका आता है और मैं तो भाव का भूखा हूँ। इसके भाव ने जो तृप्ति दी है वो किसी फल मेवे में नहीं।